वाटर के ऊपर बर्फ तैर रही है, बर्फ पिघल गई तो पानी का लेवल बढ़ेगा या कम होगा? हो सकता है आपको आंसर पता हो, क्या आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं? एक मिनट भाई, क्राइम सीन है, ठीक है, एक बार इन्वेस्टिगेट कर लें दो। ना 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 ना, पहले मुझे ये बताओ इस कैविटी का वॉल्यूम कितना है। एक किलोग्राम बर्फ फ्रेश वाटर की पिघलाया क्या बिना, एक किलोग्राम फ्रेश वाटर बन गया। सिक्के को डाला जेब में, डब्बा रख दिया साइड में, और इधर उधर का पानी मारा जा रहा है, हम कूदेंगे हम कूदेंगे बराबर होंगे। अभी सिक्का भी है मेरे पास। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है आप सभी का इस अमेजिंग चैनल जिसका नाम है prodjee पे, और मैं हूं आपका अपना anu gupta. तो आज के Concept Capsule में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसी प्रॉब्लम जो काफी ज्यादा कॉमनली पूछी जाती है, जिसके अंदर ये होता है कि वाटर के ऊपर बर्फ तैर रही है, बर्फ पिघल गई तो पानी का लेवल बढ़ेगा या कम होगा, अलग-अलग केसेस होते हैं इसके ऊपर। तो आज हम उसी को, अ, समझने की कोशिश करते हैं कि होता क्या है। सबसे पहला और सबसे कॉमन जो केस होता है वो है fresh water ice in fresh water. मतलब बिल्कुल फ्रेश वाटर है, मतलब जो प्योर वाटर जो है उसके ऊपर अगर बर्फ तैर रही है तो जब वो बर्फ पिघलेगी तो पानी का लेवल बढ़ेगा, कम होगा या सेम रहेगा। हो सकता है आपको आंसर पता हो कि सर हमें पता है इसका आंसर जीरो आता है, कोई वाटर, water level चेंज नहीं होता। लेकिन खास बात यह है कि क्या आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप जानते भी हैं, ठीक है, मैथमेटिकली अगर आप निकाल भी लेते हैं तो, uh, I would like you to watch this particular method, क्योंकि इससे आपको डेफिनेटली ये चीज़ ज़्यादा अच्छी सी आपको फील आएगी और आपको ये ज़्यादा लंबे टाइम के लिए याद रहेगी, ताकि जब अलग-अलग तरीके के, अ, क्वेश्चंस आते हैं या अलग-अलग केसेस आएंगे तो भी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैंने कहा कि चलिए भाई ठीक है, ये रहा कंटेनर, कंटेनर के अंदर फ्रेश वाटर है, फ्रेश वाटर के ऊपर बर्फ तैर रही है। और जैसा कि आप जानते हैं कि डेंसिटी ऑफ आइस की अगर मैं बात करता हूं तो डेंसिटी ऑफ आइस कितनी होती है? डेंसिटी ऑफ आइस जो होती है वो होती है 900 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ठीक है। इसी तरीके से डेंसिटी ऑफ वाटर क्या है, डेंसिटी ऑफ प्योर वाटर की अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं तो वो होता है 1000 kilogram per metre cube. Of course density of ice जो है वो पानी से कम है, इसीलिए तो जो बर्फ है वो ऊपर तैर रही है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आता है कि चलो हम एक काम करते हैं, just for the sake of solving this question हम एक अजम्पशन लेते हैं। हमारा अजम्पशन मान लीजिए ये है कि ये जो बर्फ है ये 1 किलोग्राम की बर्फ है, ठीक है, और ये तैर रही थी। ऑब्वियस सी बात है कि इसमें नीचे की तरफ जो फोर्स लग रही होगी वो तो लग रही होगी इसकी mg। अब mg की वैल्यू कितनी हो जाएगी, mg की वैल्यू एक्चुअली 10 न्यूटन हो जाएगी, मास 1, g is 10। और अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो इसका मतलब एग्जैक्टली उतनी ही बॉयंट फोर्स ऊपर लग रही होगी जो हो जाएगी 10 न्यूटन, क्योंकि mg 10 न्यूटन आया। अब आर्किमिडीज प्रिंसिपल क्या कहता है? आर्किमिडीज प्रिंसिपल ये कहता है कि ये जो mg है, ये जो, ये जो बॉयंट फोर्स है, ये buoyant force actually weight of liquid displace के बराबर होती है। तो अब इस चीज को समझने के लिए हम क्या करते हैं, हम एक, एक और केस लेते हैं जिसके अंदर हमने एक काम किया, ये पहले तो बर्फ निकाल के साइड में रख दी। अब जैसे ही बर्फ को निकाल के साइड में रखेंगे, पानी कहेगा भर लो भर लो, जगह बल्कि भर लो भर लो। तो हमने कहा भाई पानी से प्लीज एक मिनट भाई क्राइम सीन है, ठीक है, एक बार इन्वेस्टिगेट कर लें दो, please do not contaminate the crime scene. तो ये जो, अ, थोड़ी जो जगह बच गई है ना उसे खाली ही रहने दो। बर्फ हमने अलग निकाल के रख ली, ये 1 किलोग्राम की हमारी बर्फ, ठीक है, वो अलग ही, वो अलग ही रखी हुई है। और यहाँ पे एक कैविटी जनरेट हो गई, एक खोपचा जनरेट हो गया, ठीक है। मेरा इस वक्त टारगेट ये है कि मुझे ये पता करना है कि ये जो हमारी कैविटी जनरेट हुई है उसका वॉल्यूम कितना है। कैविटी का वॉल्यूम कैसे पता करेंगे? सिंपल सी बात है, अगेन वापस आ जाते हैं आर्किमिडीज प्रिंसिपल पे। Buoyant force is equal to the weight of liquid displaced, ठीक है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो लिक्विड डिस्प्लेस हुआ है, बोले तो कैविटी का वॉल्यूम, उसका जो वेट था वो 10 न्यूटन था। अब डिस्प्लेस्ड पानी का वॉल्यूम 10 न्यूटन, सॉरी डिस्प्लेस्ड पानी का वॉल्यूम मुझे निकालना है, उसका वेट 10 न्यूटन है, मतलब उसका मास 1 किलोग्राम है। 1 किलोग्राम पानी का, 1 किलोग्राम पानी का वॉल्यूम कितना होता है, ठीक है। तो भाई ये जो हमारी ऐसे 1 लीटर की बॉटल होती है, ठीक है, उसका जो वेट है, उसका जो मास है वो 1 किलोग्राम होता है और वॉल्यूम उसका 1 लीटर होता है। वैसे आप केजी पर मीटर क्यूब से भी वो डेंसिटी वगैरह निकाल के भी देख सकते हो, लेकिन एक जनरली याद रखने की चीज़ है, भाई रेलवे स्टेशन पे गए या कहीं बाहर गए, एक पानी की बॉटल ले ली, मिनरल वाटर की या प्यूरिफाइड वाटर की, और वो जो बॉटल ली, वो बॉटल जो है वो 1 लीटर की होती है और 1 किलो की, अप्रॉक्सीमेटली 1 किलोग्राम मास की होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि इसका जो वॉल्यूम आया वो हो गया 1 लीटर। तो मतलब बेसिकली ये जो कैविटी है, ये जो खोपचा है वो 1 लीटर वॉल्यूम का है, ठीक है। अभी एक मिनट, चलो एक बात पता चल गई, इसको रखते साइड में। अब उठा के लाओ 1 किलो का डब्बा। हाँ भाई, अब ये जो आइस थी, इस आइस को हमने पिघलाया। कितनी आइस थी ये? 1 किलोग्राम। पिघलाया तो क्या बना? 1 किलोग्राम पानी, और 1 किलोग्राम पानी का वॉल्यूम कितना होता है? 1 लीटर। तो जो बर्फ निकाली थी उसको पिघलाया और वो पानी वापस डाल दिया। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है कि पानी को वापस डाल दी वो एग्जैक्टली इतने ही रीजन को कंप्लीटली फिलअप कर लेगा? और अगर वो कंप्लीटली इतने ही रीजन को फिलअप कर लेगा, इसका मतलब ना तो कुछ बाहर बहा ना कुछ एक्स्ट्रा अंदर आना पड़ा। ये जो पानी अपनी इस, इस चाह में बैठा था कि हम जाके कूद जाएंगे और थोड़ा नीचे हो जाएंगे, वो वहीं का वहीं बैठा रह गया, और इसका मतलब लिक्विड का लेवल रह गया सेम। समझ में आ गई ये वाली बात? चलो, अगर आपको ये कंसेप्ट समझ में आया और ये वाला तरीका अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर लाइक कर दो, लाइक और शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और इसके बाद आता है सेकंड वाला केस, पहले इसको लिख लीजिए फटाफट। अच्छा, अब इसके बाद आता है सेकंड वाला केस। सेकंड केस के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग फ्रेश वाटर आइस जो है वो तैर रही है सी वाटर के ऊपर। अब सी वाटर और फ्रेश वाटर में क्या फर्क है? तो होता क्या है कि डेंसिटी ऑफ सी वाटर जो होती है वो फ्रेश वाटर से थोड़ी सी ज्यादा होती है। फ्रेश वाटर की होती है 1000 केजी पर मीटर क्यूब, सी वाटर की होती है 1050 केजी पर मीटर क्यूब। जरूरी नहीं है पर अप्रोक्सीमेटली इस तरीके की मानी जाती है। थोड़ा सी ये इतना पक्का है कि डेंसिटी उसकी हल्की सी ज्यादा होती है। अब वो किसी हो सकता है किसी क्वेश्चन में आपको 1030 दे दें, 1070 दे दें, 1100 दे दें, 1150, कुछ भी हो सकती है, पर थोड़ी सी ज्यादा होगी, ठीक है। डेंसिटी ऑफ आइस हम लोग जानते ही हैं, वो वही पुरानी 900 केजी पर मीटर क्यूब होने वाली है।
ठीक है, अगर डेंसिटी ऑफ आइस ये हो गई, अब ये यहाँ पे तैर रहा है, फिर से हमारा तरीका वही है सॉल्व करने का। हमने कहा भाई मान लो वन किलोग्राम आइस तैर रही थी, ठीक है, तो नीचे लगने वाली तो एमजी हो जाएगी इसकी, अगर ये तैर ही रही है तो दस न्यूटन तो एमजी लग गई, और ऊपर लग जाएगी बॉयंट फोर्स। बॉयंट फोर्स की वैल्यू कुल मिला के अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो बॉयंट फोर्स दस न्यूटन के बराबर होगी, और आर्किमिडीज प्रिंसिपल के हिसाब से ये जो दस न्यूटन है ये actually weight of liquid displaced के बराबर होगा। अगर अब मैं कोशिश करूं कि भाई what is the volume of liquid displaced, तो उसके लिए एक बार फिर मैंने ये वाला डायग्राम बनाया, बर्फ निकाल के साइड में रख दी, ठीक है, और यहां पे मैंने ये रखा, अच्छा ये पानी भरा हुआ है, बहुत खुशी की बात, पानी नहीं भरा, ये पानी था, आ, मतलब सी वाटर है, जिसमें यहाँ पे एक बार फिर एक कैविटी, एक खोपचा जनरेट हो गया। एक बार फिर मेरा टारगेट ये है कि पहले मुझे ये बताओ, ना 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 ना, पहले मुझे ये बताओ इस कैविटी का वॉल्यूम कितना है, ये खोपचा कितना वॉल्यूम है। तो वो कैसे पता चलेगा? वो पता चलने का तरीका ये है कि एक बार फिर ये तो यहाँ पे वन किलोग्राम की हो ही गई, वो वो फ्रेश वाटर आइस रखी है साइड में, उसकी अपन टेंशन नहीं ले रहे, ठीक है। अगर हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि भाई अगर ये जो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड है वो नीचे निकालना है, वेट ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस कितना आ रहा है टेन न्यूटन, तो मास ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस कितना आएगा वन किलोग्राम, लेकिन वॉल्यूम ऑफ लिक्विड डिस्प्लेस्ड इस बार वन लीटर नहीं आएगा क्योंकि ये सी वाटर है, इसकी डेंसिटी पानी से, नो मतलब फ्रेश वाटर से ज्यादा होगी, तो इसका वॉल्यूम फ्रेश वाटर से कम होगा। एक किलोग्राम फ्रेश वाटर का वॉल्यूम वन लीटर होता है, ठीक है, तो यानी कि वन किलोग्राम सी वाटर का वॉल्यूम वन लीटर से थोड़ा सा तो कम होगा। हो सकता है ये अप्रोक्सीमेटली मान ले चलो 0.9 लीटर के आसपास होगा, ठीक है, काम हो गया। अब लाओ भाई, हाँ भाई बर्फ, एक किलोग्राम बर्फ फ्रेश वाटर की पिघलाया क्या बिना, एक किलोग्राम फ्रेश वाटर बन गया, उसका वॉल्यूम क्या है वन लीटर, जगह कितनी है पॉइंट नाइन लीटर, और जैसे ही आपने इसको भरा तो क्या उसको पूरा पूरा बराबर भर देगा? नहीं, उसका उस वजह से होगा क्या कि थोड़ा सा जो water level है वो बढ़ जाएगा, ठीक है, तो इस केस में water level राइज हो जाता है। अब मेरा वैसे आपसे छोटा सा सवाल है, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग जो है, ग्लोबल वार्मिंग में ये आपने सुना होगा कि भाई जो सी, जो आ, मतलब सी लेवल है, जो ओशंस का जो लेवल है वो बढ़ रहा है, तो क्या वो इसी वजह से बढ़ रहा है कि अरे हाँ वो सी वाटर है, मतलब वो खारा पानी है, ठीक है, नमक वाला, और उसके ऊपर फ्रेश वाटर की आइस है, वो पिघल रही है, तो वॉल्यूम तो लेवल बढ़ रहा है। आ, क्या ये बात पूरी तरीके से सही है? ये बात मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, ठीक है, और कमेंट्स में इसका आंसर भी ढूंढ लेना इस बात का। अच्छा, इसके बाद आते हैं हम लोग थर्ड वाले केस पे। थर्ड केस के अंदर क्या हो रहा है कि इस बार ये हमने किया कि फ्रेश वाटर आइस थी, तैर रही थी, किसके ऊपर? फ्रेश वाटर के ऊपर ही तैर रही थी, पर उसके ऊपर एक सिक्का रखा था।
ठीक है, मेटल का चंक रखा था, ठीक है। इसे भी समझने के लिए हम एक काम वही करते हैं, वही पुराना हमारा कि भाई वजन मान लो यार सबके, मान लो वो सिक्का, अब वो सिक्का एक्चुअली कॉइन नहीं है, एक रुपये अठन्नी चवन्नी नहीं है, मतलब एक मेटल का चंक है। अब ये बात आप समझ सकते हो कि मेटल के चंक की डेंसिटी पानी की डेंसिटी से या बर्फ की डेंसिटी से कई गुना ज्यादा होती है, ठीक है ना। तो उसका एक ही किलो का अगर वो उसको मैंने मान लिया तो उसका वॉल्यूम सेम मास का अगर मैं दोनों चीजों को लूंगा तो एक, एक किलोग्राम की मैंने बर्फ ली और एक किलोग्राम का मेटल लिया तो मेटल का वॉल्यूम बहुत कम आएगा एज कंपेयर टू बर्फ। ये बात मानते हो? ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे ये, ये ले ली वन किलोग्राम की, ठीक है, और मान लो ये भी है वन किलोग्राम का, तो मेरे ख्याल से आपको ये बात क्लियरली समझ में आ जाएगी कि सर यहाँ पे तो नीचे ट्वेंटी न्यूटन की फोर्स लगेगी, और अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो इसका मतलब क्या हुआ कि बॉयंट फोर्स जो आएगी वो भी झक मार के बीस न्यूटन ही आएगी, आनी पड़ेगी तभी तो इक्विलिब्रियम आएगा, ठीक है ना। अच्छा, अब एक बार फिर हम ये काम करते हैं, एक काम करो इन सबको निकालो, ठीक है। सिक्के को डाला जेब में, डब्बा रख दिया साइड में, और ये इस तरीके का बन गया। यहाँ पे सिक्का नजर आ रहा है, थोड़ी देर के लिए इग्नोर कर देना, ठीक है। सिक्का नहीं है यहाँ पे, कोई सिक्का विक्का नहीं है यहाँ पे, ठीक है। डब्बा रख दिया साइड में अपन ने। अब क्या होगा, मुझे पता करना है what is the volume of liquid displaced. तो मुझे पता है कि weight by Archimedes principle, weight of the liquid displaced is twenty newtons, तो mass of the liquid displaced must be two kilograms, ठीक है। और ये तो फ्रेश वाटर है, यानी कि इसका वॉल्यूम दो किलोग्राम का वॉल्यूम तो दो लीटर होने वाला था। तो यहां जो खोपचा बना, यहां जो कैविटी बनी, उसका वॉल्यूम आ गया दो लीटर। अब एक मिनट, सिक्का जेब में रहने दो, ठीक है। डब्बा लाए, वही एक किलो का डब्बा था ये, ठीक है। एक किलोग्राम का डब्बा लेके आए, इसका बर्फ का टुकड़ा, और उसको पिघलाया, क्या बना, एक किलोग्राम फ्रेश वाटर। उसका वॉल्यूम कितना है, एक लीटर। उसका वॉल्यूम अगर एक लीटर था तो मैंने उसको यहां भर दिया, यहां जगह कितनी थी, दो लीटर, और जैसे इसको भरा तो ये उसको एग्जैक्टली आधा उसने खत्म कर दिया, और इधर उधर का पानी मारा जा रहा है, हम कूदेंगे हम कूदेंगे बराबर होंगे। मैं कहा रुक जा, अभी सिक्का भी है मेरे पास। अब मैंने वो सिक्का निकाला, वो कितने का है, एक किलोग्राम का, लेकिन उसकी डेंसिटी कहीं ज्यादा है पानी या बर्फ से। इसका मतलब उसका वॉल्यूम कहीं बहुत कम होगा पानी या बर्फ से। मान लेते हैं कि बर्फ का अगर वॉल्यूम जो, सॉरी पानी का वॉल्यूम अगर वन लीटर है तो सिक्के का वॉल्यूम पॉइंट टू लीटर है, पांच गुना ज्यादा है मान लेते हैं डेंसिटी, ज्यादा नहीं पांच गुना मान लेते, तो इसका वॉल्यूम पॉइंट टू लीटर आ गया, वही एक किलो का, ठीक है। वो सिक्का जैसे ही मैंने यहाँ पे डाला तो यहाँ पे खाली जगह कितनी बची थी, दो लीटर थे, उनमें से एक लीटर भर गया, एक लीटर बच गया। वो जो एक लीटर बचा उसमें मैंने पॉइंट टू लीटर और डाल दिया, तो पॉइंट टू लीटर डालते के साथ ही क्या होगा, जरा सी जगह और भर गई इसके अंदर, लेकिन फिर बहुत सारी जगह खाली भी तो रह गई।
अब जितना निकाला था, सिक्का भी निकाला था, बर्फ भी निकाली थी, दोनों वापस डाल चुके हैं हम लोग। भाई जितना निकाला हमने डाल दिया, अब जिसको जो करना है करो। अब हमने कहा भाई पानी, अब तुम अगर कुछ करना हो तो तुम कर सकते हो। तो पानी का तो मजा आ गया, ये एक्स्ट्रा पानी जो इधर उधर था वो कूद पड़ेगा और Water level थोड़ा सा पहले से कम हो जाएगा। ये बात समझ में आती है क्या? तो in this case the water level will go down. इसको आप एक और तरीके से समझ सकते हो, और वो ये है कि जब ये सिक्का ऊपर रखा था, देखो ये बात हम लोग, हम लोग फर्स्ट केस में देख चुके थे कि fresh water ice fresh water के ऊपर रखे रखे पिघल जाए तो Water level पे कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। तो इसका मतलब बेसिकली वो जो सिक्का था, उस सिक्के को देखो आप, छोटा डॉन टाइप का है वो। इस केस में सिक्के ने अपने वजन के बराबर जो, अ, फ्लूइड था वो डिस्प्लेस कर रखा था, यानी कि पहले इसने पूरा एक लीटर फ्लूइड डिस्प्लेस कर रखा था, लेकिन जब हमने इसको निकाल के नीचे टपका दिया वो ग्रुप कर कर करके नीचे आके बैठ गया, और अब ये एक सिर्फ पॉइंट टू लीटर डिस्प्लेस कर रहा है, यानी कि पहले जब वो एक लीटर डिस्प्लेस कर रहा था, अब वो सिर्फ पॉइंट टू लीटर डिस्प्लेस कर रहा है। इसका मतलब नीचे से कुछ वॉल्यूम कम हो गया, तो ऑब्वियसली Water level कम होना चाहिए। ये दूसरा तरीका है इसी बात को समझने का, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा और इस तरीके की इससे जुड़े हुए कंसेप्ट भी आपके समझ में आए होंगे और उनका भी रिवीजन हो गया होगा। तो अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए बनाता रहूँ और छोटे-छोटे कंसेप्ट ऑलरेडी बहुत सारे हैं, आप यहाँ पे नीचे, अ, प्लेलिस्ट है उसके अंदर आप देख सकते हैं, ठीक है। तो जब आप वो सारे के सारे वीडियोस आप देखोगे तो आपके कई सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अगर और भी कोई चीज़ है, और पहली बात तो अगर आपको समझ में आया तो आपका प्यार और जो सपोर्ट है वो दिखाते रहो, ठीक है। लाइक करते रहो, शेयर करते रहो वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर नहीं कर रखा हो पहले से तो। और दूसरी बात यह है कि अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसे और भी कोई कंसेप्ट वीडियोस बनाऊं तो, अ, do leave those topics in concept in, in comments. और प्लीज टॉपिक का मतलब कोई छोटा सा पार्ट, ठीक है, ऐसा नहीं हो कि, अ, सर सेंटर में पढ़ा दो, सर, सर रोटेशन, ठीक है, पूरे पूरे चैप्टर मत लिख देना यार, ठीक है। कोई छोटे छोटे टॉपिक्स हो जो आपको लगता है कि मैं पंद्रह मिनट बीस मिनट आधे घंटे में समझा सकता हूँ, तो I will be more than happy to help you. तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में, तब तक keep doing your best, keep growing, bye bye, take care, thank you and keep rocking.